हरे कृष्णा, आई एम सुनील कुमार, आज से 50 वर्ज पुर्व भारत से प्रभुपाज जी 70 साल की उम्र में कारवो माल वाहग जहाद से अमेरिका गय थे और उनके पास मात्र 40 रुपे ही थे और उनके पास वहाँ कोई जान पहचान नहीं थे, वो अमेरिका गय और वहाँ जाकर एक बगीचे में बैट गय और करताल लेकर महामंत्र को गाने लगे और वहाँ के जितने भी हिपीज थे, जो सराप की नसे में जूंते थे, सड़क पर पड़े रहते थे, गैमलिंग करते थे जब प्रवपाजी महामंत्र को गाते तो सारे हिपीज के कानों में महामंत्र की ध्वनी जाने लगी और उन सब को बहुत आनंद आता था जो कुछ समय बाद जो हिपीज सराप के नसे में जूंते थे, वो हरिणाम के नसे में जूंने लगे और वो सारे हिपीज के हैपी में बदल गये जैसे आप भीज ख्येत में भीज बहते हो और उसका आप एंगल नहीं, देखते की वो कैसे बोया हुआ है लेकिन वो बीच फलीबूत होता ही है उसी प्रकार आप हरी नाम जैसे भी लो उठते बैठते खाते पीते शोते जाकते कैर से भी लो वो अपना असर दिखाएगी ही और एक ना एक दिन वो आपको पवित्र कर देगी प्रभपाजी प्रभपाजी से जो कोई भ भक्त बन जाता था और महामंत्र को गाने लगता था और प्रहुपाज जी के जितने सिश्य थे जो हिपेज उन से सिच्छा लिये थे और प्रहुपाज जी ने उन सब को कहा कि जो तुम ने सिखा अब तुम दूसरों को सिखाओ ऐसे करते करते सारे विश्व में, सारे विश्व के लोग हरी नाम में जूमने लगे और प्रवपाद जी बारा साल की उम्र में 108 मंदिर का निर्मार कराएं, इवन पाकिस्तान जैसे मुस्लिम देश में 12 मंदिर पनवाएं प्रवपाद जी मात्र दो घंटे ही सोते थे, बाकी समय संसार के जीवों के कल्याड के लिए गीताप, हागवत, आधी जैसे ग्रंतों पर परफोट करते थे और प्रवपाद जी कुछ समय बाद लिखना बंद किये और रिकॉर्ड करने लगे, क्योंकि जो समय लिखने में लगता, उससे कई जादा वो रिकॉर्ड कर सके और संसार के जीवों का कल्याड हो सके अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ, कि आप सब शिल प्रवपाद जीसके लेक्चरों को सुनें, आप कभी भी भगवत गीता को पढ़े, और प्रवपाद जी के छोटे-छोटे पुस्तकों को पढ़े, और भक्तों की संगती करें, जिससे आपका जीवन कल्याड हो और आप भगवत प्राप्ती के, आप भगवत प्राप्ती कर सके हरे कृष्णा बुलकारत क्रिष्णा, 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 क आले झाले झाले, पर बजड़े